Hello everyone, welcome to crazy GkTrick. आज हम बात करेंगे द Ahmedabad serial blast के बारे में, जो 2008 में हुआ था अहमदाबाद में। फ्रेंड्स, रिसेंटली कोर्ट ने एक हिस्टोरिक Judgement दिया है जहां पर 38 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम अहमदाबाद ब्लास्ट केस के बारे में बात करेंगे। हम इस केस में देखेंगे कैसे इन्वेस्टिगेशन हुई, कोर्ट ने किस तरीके से ट्रायल को कंडक्ट किया। उसके बाद हम देखेंगे कैपिटल पनिशमेंट के क्या लॉज हैं इंडिया में। हम कुछ इंपॉर्टेंट सुप्रीम कोर्ट केसेस को भी डिस्कस करेंगे और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे Debate around Death Penalty. आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं अहमदाबाद ब्लास्ट केस। अहमदाबाद में 26 जुलाई 2008 को सीरियल ब्लास्ट हुए थे। यहाँ पर 21 लो इंटेंसिटी एक्सप्लोजन हुए थे अहमदाबाद की 14 जगहों पर। यहाँ पर दो ब्लास्ट अहमदाबाद की हॉस्पिटल्स में भी कराए गए थे। इस ब्लास्ट के अंदर 56 लोगों की जान चली जाती है और 200 से ज़्यादा लोग घायल हो जाते हैं। इस ब्लास्ट से पाँच मिनट पहले ही इंडियन मुजाहिदीन के लोगों ने इन्फॉर्म कर दिया था कि अहमदाबाद में ब्लास्ट होने वाले हैं और ब्लास्ट होते ही उन्होंने इस पूरे ब्लास्ट की जिम्मेदारी भी ली। आइए अब हम बात करते हैं Police investigation की। ये केस गुजरात पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा इन्वेस्टिगेटिव चैलेंज था। इतना बड़ा केस गुजरात पुलिस के सामने कभी नहीं आया था। इस केस को सॉल्व करने की जिम्मेदारी यहाँ पर उस समय के joint commissioner of police Ashish Bhatia ji को और deputy commissioner of police Abhay ji को दी गई थी। इस केस में जिन लोगों पर आरोप लगा था वो इंडियन मुजाहिदीन के मेंबर्स थे। इंडियन मुजाहिदीन एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन था जो banned student Islamic movement of India यानी कि सिमी के अंदर से निकला था। यहाँ पर गुजरात पुलिस को पहले पाँच दिनों तक कोई लीड नहीं मिलती है और पांचवें दिन उनको पहले लीड मिलती है और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन बहुत तेजी से आगे बढ़ती है। यहाँ पर अहमदाबाद पुलिस मुंबई, दिल्ली और उत्तर प्रदेश की पुलिस के साथ कोऑर्डिनेट कर कर जल्द से जल्द इस केस को सॉल्व करती है। यहाँ पर सबसे पहला अरेस्ट 15 दिन के अंदर ही हो जाता है और 15 नवंबर 2008 तक गुजरात पुलिस ने ऑलमोस्ट पूरे अपराधियों को गिरफ्त में ले लिया था। और अगर हम बात करें गुजरात पुलिस ने क्या-क्या चीज़ें फाइंड करी इस केस में, तो यहाँ पर पुलिस को पता चलता है सिमी के चीफ सफदर नारोगी एंड कुमरुद्दीन नागोरी ने लगभग 50 लोगों को ट्रेनिंग दी थी केरला के जंगलों में। यहाँ पर पुलिस को यह भी पता चलता है कि अब्दुल और यासीन भटकल ने मिलकर प्लान बनाया था इस ब्लास्ट का और पुलिस इन दोनों को पूना से गिरफ्तार करती है। यहाँ पर अब्दुल और यासीन को आईएसआईएस जो पाकिस्तान की स्पाई एजेंसी है उससे मदद भी मिल रही थी। और अहमदाबाद इन्वेस्टिगेशन के दौरान ही हमको बाटला हाउस एनकाउंटर भी देखने को मिलता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सबसे बड़ी बात निकलकर सामने आती है वो ये है कि इन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का कहना था उन्होंने अहमदाबाद में ब्लास्ट इसलिए किया है क्योंकि वो बदला लेना चाहते थे गुजरात में हुए 2002 में दंगों का, और साथ-साथ उनके टारगेट में यहाँ पर उस समय के चीफ मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी थे, साथ में अमित शाह और आनंदीबेन जैसे प्रमुख नेताओं को भी यहाँ पर टारगेट बनाया गया था। Police investigation के बाद ये मामला जाता है कोर्ट में। आइए अब हम देखते हैं कोर्ट में किस तरीके से ये पूरा केस चला और किस तरह से कोर्ट ने Judgement दिया। यहाँ पर कोर्ट ने 7000 पेजों का Judgement दिया है और इस केस को रेयरेस्ट ऑफ रेयर कैटेगरी में डाला गया है। यहाँ पर कोर्ट ने 35 एफआईआर को मिलाकर एक एफआईआर बनाई, उसके बाद 2010 में ये कोर्ट केस चालू होता है। ये केस लगभग 12 साल चला है और इन 12 सालों में 9 डिफरेंट जजेस ने इस केस को सुना और लगभग 1100 से ज्यादा विटनेसेस को एग्जामिन किया। यहाँ पर 26 विटनेसेस को स्टार विटनेस बनाया गया है, जिन्होंने कुछ प्रमुख जानकारी दी कोर्ट में, और इन स्टार विटनेसेस को स्पेशल प्रोटेक्शन प्रोवाइड है पुलिस से और इनकी डिटेल रिवील नहीं की जाती है। यहाँ पर 78 लोगों पर एक केस चल रहा था, मगर इनमें से एक आरोपी पुलिस की सहायता करता है और कोर्ट में कुछ इंपॉर्टेंट बयान देता है और उसके बाद कोर्ट उसको बरी कर देता है और उसके बाद बचे हुए 77 लोगों पर केस चलता है। यहाँ पर उन 77 लोगों में से 28 लोगों को बरी कर दिया जाता है, 11 लोगों को आजीवन कारावास की सजा होती है और 38 लोगों को यहाँ पर फांसी की सजा सुनाई जाती है। इंडिया में आज तक किसी भी केस में इतने लोगों को एक साथ फांसी की सजा नहीं सुनाई गई है। इससे पहले टाडा कोर्ट ने राजीव गांधी असैसिनेशन केस में 26 लोगों को फांसी की सजा सुनाई थी। इस केस के बाद यहाँ पर पब्लिक प्रोसिक्यूटर अमित पटेल का कहना था कि इन 38 लोगों को इंडियन पीनल कोड के तहत सजा सुनाई गई है, जहां पर सेक्शन 302 यानी कि मर्डर, सेक्शन 120 बी यानी कि क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी और साथ साथ कुछ प्रोविजंस ऑफ यूएपीए भी लगाए गए हैं और उस आधार पर यहाँ पर फांसी की सजा हुई है। यहाँ पर मिस्टर पटेल ने यह भी कहा कि ये लोग गिल्टी हैं मर्डर के, अटेम्प्ट टू मर्डर के, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के, और ये लोग हमारे देश के खिलाफ एक जंग लड़ रहे थे, इन पर देशद्रोह का आरोप है और इन्होंने टेरर एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट किया है, इसलिए इनको यहाँ पर सबसे बड़ी सजा यानी कि फांसी की सजा सुनाई गई है। फ्रेंड्स, इस केस में गुजरात पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया और उसने अपनी इन्वेस्टिगेशन में बहुत अच्छा केस प्रेजेंट किया कोर्ट में और साथ में ये चीज़ इंश्योर करी कि इंडिया में इंडियन मुजाहिदीन के कोई भी रूट्स ना रहें, कोई भी मेंबर्स ना रहें और ये ऑर्गेनाइजेशन इंडिया से बिल्कुल ख़त्म हो जाए। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने अहमदाबाद केस को ब्रीफली डिस्कस किया है। आइए अब हम डिस्कस करते हैं इंडिया में डेथ सेंटेंस को लेकर क्या-क्या लॉज हैं, क्या प्रोविजंस हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं क्रिमिनल प्रोसीजर कोड ऑफ 1973, जिसका सेक्शन 354 बोलता है कि कोर्ट को बताना पड़ेगा, रीजंस देने पड़ेंगे कि क्यों वो किसी को डेथ सेंटेंस सुना रहा है। यहाँ पर कुछ टाइम पहले लॉ कमीशन की 262 रिपोर्ट आई थी जिसने बोला था कि इंडिया से हमको डेथ सेंटेंस खत्म कर देना चाहिए, मगर उसने यहाँ पर यह भी बोला कि ऐसे केसेस जहाँ पर क्राइम अगेंस्ट इंडिया है, जहाँ पर ऐसा क्राइम है जो टेरर एक्टिविटीज़ को प्रमोट करता है या टेरर से रिलेटेड है, तो उन केसेस में फांसी की सज़ा सुनाई जा सकती है। यहाँ पर हमको ये बात नोट करनी चाहिए कि इंडिया में कैपिटल पनिशमेंट यानी कि डेथ सेंटेंस सुनाना एक बहुत ही रेयर कंडीशन होती है और ज़्यादातर कोर्ट डेथ सेंटेंस की बजाय लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सज़ा सुनाते हैं।
और अगर बात की जाए ऐसे कौन से प्रोविजन है इंडिया में जिसके तहत फांसी की सजा हो सकती है, तो यहाँ पर हम देखते हैं आईपीसी के कुछ सेक्शन जो बताते हैं कब कब फांसी की सजा सुनाई जा सकती है। अगर कोई इंडिया के अगेंस्ट वॉर वेज करता है, अगर कोई म्यूटनी करता है इंडिया के अगेंस्ट, अगर कोई फॉल्स एविडेंस देता है किसी निर्दोष को फांसी की सजा सुनाने के लिए, और अगर कोई मर्डर करता है तो उन केसेस में फांसी की सजा आईपीसी के तहत सुनाई जा सकती है। और भी इंडिया में कुछ एक्ट्स हैं जिनके तहत फांसी की सजा हो सकती है, जैसे कि Sati prevention act of 1987, POCSO act जहां पर किसी माइनर के साथ रेप होता है तो फांसी की सजा हो सकती है, यूएपीए के तहत फांसी की सजा हो सकती है, इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के भी कुछ एक्ट्स हैं जहां पर फांसी की सजा हो सकती है अगर कोई आर्म फोर्सेस के खिलाफ जाता है या फिर कोई आर्म फोर्सेस का मेंबर ऑफेंस कमिट करता है इंडिया के खिलाफ या फोर्सेस के खिलाफ। यहाँ पर S C S T prevention act के तहत भी फांसी की सजा हो सकती है और साथ में narcotic drug and psychotropic substance act के तहत भी फांसी की सजा के प्रावधान है इंडिया में। तो फ्रेंड्स, इंडिया में काफी ऐसे कानून हैं जिसके तहत फांसी की सजा सुनाई जा सकती है। यहाँ पर हमको एक रिसेंट डाटा भी देखने को मिलता है जहाँ पर 2021 में 478 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई थी, जो 17 सालों में सबसे हाईएस्ट नंबर था इंडिया में। और यहाँ पर हम प्रोजेक्ट 39 का डाटा भी देखते हैं जो दिल्ली की लॉ यूनिवर्सिटी निकालती है, जिसने बताया 2018 में 426 केस थे डेथ सेंटेंस के और 2019 में 378। यहाँ पर प्रोजेक्ट 39 ए ने स्टेट वाइज डाटा भी दिया है। तो यहाँ पर हमने देखा किस किस कारण से इंडिया में डेथ सेंटेंस हो सकता है। आइए अब हम बात करते हैं इंडिया में कुछ इंपॉर्टेंट केसेस की। यहाँ पर सबसे पहला केस हम देखते हैं Jagmohan Singh versus state of Uttar Pradesh. यहाँ पर कोर्ट ने बोला कि फांसी की सजा हो सकती है, मगर इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ का पालन किया जाए, यानी इंडिया में जो भी कानून व्यवस्था है उसके तहत ही कार्रवाई की जाए। दूसरा केस हम देखते हैं यहाँ पर Bachan Singh versus state of Punjab 1980। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस की बात की थी और बोला था ऐसे केस जो रेयरेस्ट ऑफ रेयर होते हैं उनमें फांसी की सजा सुनाई जा सकती है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने Manchi Singh versus state of Punjab 1983 में कुछ गाइडलाइंस दिए, कुछ कंसिडरेशन दिए जिसके तहत वो रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस को डिफाइन करते हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने Shatrughan Chauhan versus union of India case में ये बात ऑब्जर्व करी कि ये देखा गया है कि इंडिया में कई बार बहुत ज़्यादा समय लग जाता है डेथ सेंटेंस को इम्प्लीमेंट करने में, एग्जीक्यूट करने में, और इस आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ डेथ सेंटेंसेस को उम्र कैद में बदल भी दिया था। तो फ्रेंड्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट केसेस थे जो डेथ सेंटेंस से रिलेटेड हैं इंडिया में।
फ्रेंड्स, मगर रिसेंटली इंटरनेशनल लेवल पर डेथ सेंटेंस को हटाने की बात की जा रही है, तो आइए अब हम डिस्कस करते हैं क्या Debate है around Death सेंटेंस। यहाँ पर सबसे पहले हम उन लोगों के पॉइंट देखते हैं जो डेथ सेंटेंस को कंटिन्यू करना चाहते हैं। यहाँ पर सबसे पहला रीजन वो लोग देते हैं रिट्रीब्यूशन जस्टिस का, जो इस प्रिंसिपल पर काम करती है कि जैसे के साथ तैसा किया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इस आधार पर डेथ सेंटेंस सुनाया जाता है। दूसरा रीजन दिया जाता है डिटरेंस का, यानी कि यहाँ पर लोगों का कहना है कि डेथ सेंटेंस लोगों के बीच डर पैदा करता है और आने वाले समय में लोग ऐसा क्राइम नहीं करेंगे। एक और तर्क यहाँ पर यह दिया जाता है कि क्यों जनता का पैसा खर्च किया जाए ऐसे क्रिमिनल्स पर जिन्होंने बहुत ही हीनियस क्राइम करे हैं, जिन्होंने मानवता के विरुद्ध जाकर क्राइम करे हैं, ऐसे लोगों पर जनता का पैसा खर्च नहीं करना चाहिए और उन्हें जल्द से जल्द फांसी की सजा दे देनी चाहिए। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्गूमेंट जो हमको देखने को मिलता है वो ये है कि कई बार लोगों की इच्छा होती है, कई बार जो लोग विक्टिम हैं वो लोग खुद डिमांड करते हैं कोर्ट से कि जिन लोगों ने उनकी फैमिली के साथ क्राइम किया है, जिन लोगों ने उनके रिलेटिव्स के साथ क्राइम किया है, फ्रेंड्स के साथ क्राइम किया है, उन लोगों के साथ सीवियरली बिहेव किया जाए और उनको फांसी की सजा सुनाई जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने देखा कि क्या तर्क दिए जाते हैं जो लोग फेवर में हैं डेथ सेंटेंस के। आइए अब हम देखते हैं इसके अगेंस्ट में क्या तर्क दिए जाते हैं। यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट ये रेस किया गया है कि कोई भी एविडेंस ऐसा देखने को नहीं मिलता है डाटा में जो बताता है कि डेथ सेंटेंस की वजह से क्राइम कम होते हैं या फिर डेथ सेंटेंस एक डर का माहौल पैदा करता है क्रिमिनल्स के बीच। दूसरी तरफ यहाँ पर यह भी देखा गया है कि कई बार इनोसेंट लोगों को डेथ सेंटेंस सुना दिया जाता है, जो कि एक बहुत बड़ी मिस्टेक होती है किसी भी इंडिविजुअल, किसी भी परिवार के खिलाफ। यहाँ पर यह केस हमने इंडिया में भी देखा था, जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने गवर्नमेंट से अपील की थी कि कुछ लोगों को गलती से डेथ सेंटेंस सुना दिया गया है और बाद में उन पर से वो डेथ सेंटेंस हटाया भी गया था। और एक और रीजन जो यहाँ पर दिया जाता है वो ये है कि रिट्रीब्यूशन गलत होता है, यानी कि जैसे को तैसे की भावना ये बदले की भावना को प्रेरणा देती है और बदले की भावना किसी भी समाज के लिए अच्छी नहीं होती है। यहाँ पर गांधी जी का ये कोट भी बोला जाता है कि an eye for an eye makes the whole world blind. इसलिए यहाँ पर रिस्टोरेटिव जस्टिस की बात की जाती है, जहाँ पर यह प्रिंसिपल अपनाने की बात की जाती है कि समाज के उस इंडिविजुअल ने जिसने क्राइम किया है उसको सज़ा सुनाने में कोई दिक्कत नहीं है, उसको सज़ा सुनानी चाहिए, मगर साथ साथ हमको ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि जस्टिस का मतलब ये नहीं है कि हम उससे बदला लें। जस्टिस का मतलब ये होता है कि वो अपनी पनिशमेंट पूरी करे और साथ साथ उस पनिशमेंट के दौरान वो एक अच्छा नागरिक बने, उसके अंदर सुधार भी आए और वो एक पश्चाताप की भावना से होकर गुजरे। तो फ्रेंड्स, हमने देखे कि आर्ग्यूमेंट्स हैं फेवर में और अगेंस्ट में डेथ सेंटेंस के। और अगर बात की जाए Global सिनारियो की, तो यहाँ पर हम देखते हैं यूएन में लगभग 170 कंट्रीज ने रेजोल्यूशन उठाया था जहां पर वो डेथ सेंटेंस को हटाने की बात करते हैं। और आज की डेट में अराउंड 50 कंट्रीज ही ऐसी हैं जहां पर डेथ सेंटेंस आज भी सुनाया जाता है।
फ्रेंड्स, एमनेस्टी इंटरनेशनल जो कि एक इंटरनेशनल एनजीओ है, उसने समय समय पर यह बात उठाई है कि डेथ सेंटेंस को हमेशा के लिए ख़त्म कर देना चाहिए। एमनेस्टी हमेशा ह्यूमन राइट्स की बातें करता है। यहाँ पर वो लोग ये आर्गूमेंट भी देते हैं कि every saint has a past and every sinner a future. तो फ्रेंड्स, बेसिकली यहाँ पर यह बात कही जाती है कि हमको फॉरगिवनेस की भावना को बढ़ावा देना चाहिए और लोगों को सुधरने का मौका भी देना चाहिए। यहाँ पर आपके क्या व्यू पॉइंट्स हैं इस इशू पर, वो भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो के साथ। Till then bye bye and take care.